मूवी शुरू होती है और हमें स्टेपनी नाम की एक औरत दिखाई जाती है, जो एक टीचर थी। वो अपने फैमिली के लिए ब्रेकफास्ट बना रही थी। स्टेपनी की फैमिली में उसका पति और एक बेटी थी। ये सुबह सुबह ब्रेकफास्ट कर रहे थे, पर स्टेफनी के हस्बैंड माइकल को कुछ काम होने की वजह से वो ब्रेकफास्ट नहीं करता और उसकी बेटी निकोन भी ब्रेकफास्ट नहीं करती। कुछ देर में स्टेफनी स्कूल पहुंच जाती है और बच्चों को पढ़ाने लगती है, जहां पर एक न्यू स्टूडेंट भी था जिसका नाम जेम्स था। जब स्टेफनी कुछ सवाल पूछती है तो जेम्स उसका जवाब देता है। स्टेफनी उसे बैठने के लिए कहती है। जेम्स को स्टेफनी बहुत अच्छी लगती है। जब रात में स्टेफनी उसके पति के साथ इंटीमेट होने की कोशिश करती है तो स्टेफनी को उसका पति मना कर देता है। एक तरफ हम देखते हैं कोई इन दोनों की फ़ोटोज़ खींच रहा था। अब स्टेफनी बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती है। अगली सुबह स्टेफनी स्कूल ट्रिप के लिए जाती है, जहाँ स्टेफनी बच्चों को एनिमल से रिलेशनशिप के बारे में बताती है। वहाँ पर भी कोई उनकी फ़ोटोज़ खींच रहा होता है। कुछ देर में इनकी ट्रिप खत्म हो जाती है और स्टेफनी आराम करने के लिए रूम में आती है, जहाँ वो खिड़की से जेम्स को देखती है जो बिना शर्ट के खड़ा था। जेम्स स्टेफनी को देख लेता है, इसकी वजह से स्टेफनी छुप जाती है। कुछ देर में हम देखते हैं जब स्टेफनी एक आदमी से बात कर रही थी तब जेम्स उसे देख रहा था। स्टेफनी डांस करने लगती है, तभी उसे माइकल का कॉल आ जाता है तो स्टेफनी बाहर चली जाती है, जहां जेम्स भी उसके पीछे पीछे आ जाता है। ये देखकर स्टेफनी डर जाती है और नीचे गिर जाती है। जेम्स अपनी शर्ट भिगोकर स्टेफनी के लिए लाता है ताकि उसकी चोट पर लगा सके। जेम्स कहता है, मैंने तुम्हें खिड़की में से मुझे देखते हुए देख लिया था, तुम मुझे बहुत अच्छी लगती हो। इसके बाद जेम्स स्टेफनी को किस करने लग जाता है, पर स्टेफनी उसे रोक देती है और कहती है, मैं ये सब नहीं कर सकती। स्टेफनी वहाँ से चली जाती है। अगले दिन स्टेफनी घर आ जाती है, जहाँ माइकल पूछता है कि तुम ठीक तो हो। स्टेफनी हाँ कहती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं जेम्स स्टेफनी की ड्राइंग बनाकर उसे देख रहा था। अब स्टेफनी अपनी दोस्त लिंडा से मिलती है। स्टेफनी उससे कहती है कि कल मैंने जेम्स को किस किया। लिंडा कहती है कि वो तुम्हारा स्टूडेंट है, ये सब तुम्हें नहीं करना चाहिए। स्टेफनी कहती है, मैं उसके साथ बस में नहीं आई, पर मुझसे ये सब हो गया। लिंडा जेम्स को किसी और क्लास में शिफ्ट करने की बात करती है। अगले दिन जब स्टेफनी पढ़ा रही होती है तभी वहाँ जेम्स आता है। स्टेफनी उससे कहती है, तुम्हारा ट्रांसफ़र किसी और क्लास में कर दिया है। जेम्स इस बात से गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। एक तरफ हम देखते हैं कोई लैब में एक सांप चुरा लेता है। कुछ देर बाद जेम्स स्टेफनी से कहता है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। स्टेफनी उसके साथ अकेले में आती है, जहाँ जेम्स कहता है, तुमने मुझे किसी और क्लास में शिफ्ट क्यों किया? स्टेफनी कहती है, ये डिसीजन मेरा नहीं, लिंडा का था। जेम्स कहता है, ये सब तुमने किया है, जो भी हमारे बीच हुआ हम उसे सीक्रेट रखेंगे। स्टेफनी कहती है, जो भी हमारे बीच हुआ वो एक गलती थी, ये दोबारा कभी नहीं होगा। मैं तुम्हारी टीचर हूँ, हम दोनों के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। स्टेफनी वहाँ से चली जाती है। इन दोनों को बात करते हुए स्कूल का एक टीचर रिचर्ड भी सुन रहा था। अब हमें लिंडा को दिखाया जाता है। जब लिंडा कुछ निकालने के लिए ड्रॉअर में हाथ डालती है तो लिंडा को एक सांप काट लेता है। किसी ने वो सांप लिंडा के ड्रॉअर में रखा था। अब स्टेफनी घर आ जाती है, जहाँ रात को कोई उसके घर के सामने फूल रखकर चला जाता है। माइकल उन फूलों को उठाता है। तब स्टेपनी कहती है, उन्हें हाथ मत लगाना। तब हमें पता चलता है कि उन फूलों में एलर्जेटिक पॉइजन था। जेम्स घर पर लेट पहुंचता था। वहां जेम्स की मॉम जेम्स की बनाई हुई ड्राइंग को देख रही थी। जेम्स ड्राइंग लेकर उन्हें वहां से जाने के लिए कहता है। अगले दिन जेम्स फिर से स्टेपनी के क्लास में आ जाता है, जहाँ स्टेपनी उससे जाने को बोलती है। तब जेम्स उसे अपनी ग्रैंड माँ का एक लॉकेट देता है। स्टेपनी ने कहा, ये तुम मुझे नहीं दे सकते। जेम्स कहता है, मैं तुम्हें दे सकता हूँ, हम दोनों बस एक दूसरे के लिए ही बने हैं। स्टेपनी कहती है, जेम्स तुम पागल हो गए हो। जेम्स स्टेपनी को फोर्स करने लग जाता है। वो कहता है, अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं सभी को अपने और तुम्हारे बारे में बता दूंगा। स्टेपनी कहती है, कोई भी तुम्हारा यकीन नहीं करेगा। जेम्स कहता है, बिल्कुल करेंगे, लोग इन सब बातों पर जल्दी यकीन करते हैं। अब जेम्स वहां से चला जाता है। एक दिन रिचर्ड स्टेपनी से कहता है, मैंने तुम्हें फूल भेजे थे, क्या तुम्हें वो मिले? स्टेपनी कहती है, उस रात जो तुमने फूल भेजे थे वो एलर्जेटिक थे। गुस्सा होकर स्टेपनी वहां से चली जाती है। जब वो लैब में आती है तो उसे वहां वही फूल नजर आते हैं। जब स्टेपनी उसे छूती है तो उसकी तबीयत खराब होने लग जाती है और वो बेहोश हो जाती है। अब अगले दिन स्टेपनी के घर पुलिस आती है, जो कहती है कि वो फूल बहुत ही खतरनाक था, किसी ने यह तुम्हारे साथ जानबूझकर किया है। अगर तुम उस फूल को कुछ और देर पकड़ कर रखती तो तुम्हारी जान भी जा सकती थी। हमें बताओ कि आखिर किसने किया। स्टेपनी कहती है, ये सब रिचर्ड ने किया है। पुलिस रिचर्ड को गिरफ्तार कर लेती है और वहां से ले जाती है। रिचर्ड कहता है, मैंने ऐसा नहीं किया, पर कोई भी उसकी बात नहीं मानता। अब स्टेपनी को जेम्स मिलता है, जो किसी से लड़कर आया था। स्टेपनी कहती है, ऐसा तुम्हारे साथ किसने किया? जेम्स कहता है, मेरे मॉम के बॉयफ्रेंड ने। वो कहता है, अच्छा हुआ जो रिचर्ड को पुलिस ने पकड़ लिया, अब हम दोनों के बीच में कोई भी नहीं आएगा। स्टेपनी कहती है, जेम्स मैं तुमसे बड़ी हूँ, मैं तुम्हारी क्रश हो सकती हूँ, लेकिन तुम मुझसे प्यार नहीं कर सकते, तुम्हें कोई और लड़की ढूंढनी चाहिए। अब स्टेपनी वहाँ से चली जाती है। अगले दिन स्टेपनी की बेटी कहती है, मुझे एक लड़का पसंद है और मैं उसके साथ कई दिनों से डेट कर रही हूँ। स्टेपनी कहती है, क्या मैं उसे जानती हूँ? निकोन कहती है, आप उसे नहीं जानती। स्टेपनी निकोन को उसे अपने घर डिनर के लिए बुलाने को कहती है। अब कुछ देर में हम देखते हैं स्टेपनी को लिंडा कहती है, जेम्स को कम मत समझो, मैंने उसकी हिस्ट्री चेक की है, उसे कई स्कूलों से निकाला जा चुका है, तुम उससे बचकर रहना, वो कुछ भी कर सकता है। अगले दिन स्टेपनी निकोन के बॉयफ्रेंड के लिए सब कुछ रेडी कर देती है। जब उसका बॉयफ्रेंड आता है तो पता चलता है कि वो कोई और नहीं बल्कि जेम्स ही है। अब जब ये सभी डिनर कर रहे थे तब जेम्स टेबल के नीचे से स्टेपनी के पैरों को अपने पैरों से टच कर रहा था। जेम्स उठकर बाथरूम में चला जाता है, जहां वो सीधा स्टेपनी के रूम में जाता है। कुछ देर में स्टेपनी वहां आ जाती है और जेम्स रूम लॉक कर देता है। स्टेपनी कहती है, तुम्हें आखिर चाहिए क्या? जेम्स कहता है कि तुम ही ने तो कहा था कि अपनी उम्र की लड़की ढूंढो, तो मैंने ढूंढ ली। स्टेपनी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो कहती है, तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तो मैं पुलिस को कॉल करूँगी। जेम्स कहता है कि तुम्हारी बेटी ने ही मुझे यहाँ बुलाया है। स्टेपनी कहती है, मेरी बेटी से दूर रहना। जेम्स स्टेपनी को ज़बरदस्ती किस करने लग जाता है। तभी वहाँ निकोन आ जाती है और स्टेपनी जेम्स को वहाँ से जाने को कहती है। जेम्स के जाने के बाद स्टेपनी निकोल से कहती है, वो लड़का तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, अब तुम उससे कभी नहीं मिलोगी। निकोल गुस्सा होकर वहाँ से चली जाती है।
अगले दिन पुलिस रिचर्ड को छोड़ देती है क्योंकि उसके खिलाफ कोई भी सबूत नहीं मिले थे। जब रिचर्ड घर पर आता है तब जेम्स वहीं मौजूद था। जेम्स रिचर्ड को मार देता है। अब जेम्स निकोल को कॉल करता है और उससे मिलने के लिए बुलाता है। जब निकोल उसके पास जाती है तब जेम्स कहता है, स्टेपनी ने मुझे उस रात ज़बरदस्ती किस किया था, वो तुम्हें और मुझे अलग करना चाहती है। निकोल जेम्स की बात मान लेती है और उसके साथ चली जाती है। अब जेम्स स्टेपनी को निकोल के फ़ोन से कॉल करता है तो स्टेपनी कहती है, मेरी बेटी निकोल कहाँ है? अगर तुमने मेरी बेटी को कुछ भी किया तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। जेम्स कहता है, तुम जल्दी से यहाँ आ जाओ वरना मैं तुम्हारी बेटी को मार दूंगा। जेम्स कहता है, सिर्फ तुम आना, किसी और को साथ में लेकर मत आना। स्टेपनी वहाँ चली जाती है जहाँ वो देखती है जेम्स ने उसकी कई सारी फ़ोटोज़ ले रखी है, मतलब जेम्स कई दिनों से उसे फॉलो कर रहा था। जब स्टेपनी नीचे जाती है तब उसे निकोल बंधी हुई मिलती है। स्टेपनी कहती है, तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? जेम्स कहता है, तुमने जो मेरे साथ किया उसका क्या? जेम्स स्टेपनी पर बंदूक रख देता है और कहता है कि जब मैं तेरह साल का था तो मैंने अपने डेड को मार दिया क्योंकि वो मुझे और मेरी मोम को बहुत मारते थे। स्टेपनी कहती है, अपने डेड की तरह मत बनो। जेम्स स्टेपनी को मारने ही वाला था तभी जेम्स की मोम आकर जेम्स को गोली मार देती है। तब हमें पता चलता है कि जेम्स ने अपनी ही मोम को बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया था। अब सीन शिफ्ट होता है और जेम्स हमें हॉस्पिटल में दिखाया जाता है जहाँ एक नर्स को वो अपनी क्रश बना लेता है और ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। दोस्तों, अगर मूवी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमें comment में बताएं कि जेम्स की मां ने जेम्स को गोली मारकर सही किया। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।